गुजरात की सियासी हलचल अपने चरम पर है और इस बीच बड़ी खबर ये आ रही है कि कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने अपना चौथा सवाल भी मोदी सरकार पर दाग दिया है। चौथा सवाल आज ट्वीट करके राहुल गांधी ने पूछा है। आपको हम बता दें, इससे पहले वो घर की बात कर चुके हैं, कर्ज की बात कर चुके हैं, महँगी बिजली की बात कर चुके हैं। हर दिन एक नया सवाल प्रधानमंत्री मोदी से पूछ रहे हैं राहुल गांधी और अब ट्वीट करके शिक्षा को लेकर प्रधानमंत्री मोदी पर उन्होंने निशाना साधा है। चौथा सवाल शिक्षा व्यवस्था को लेकर राहुल गांधी ने पूछा है और अब इस बार शिक्षा व्यवस्था को लेकर पीएम को घेरने की कोशिश की है। उनका चौथा सवाल ऐसी सुबह आया है जब ठीक एक दिन पहले यानी कल यूपी निकाय चुनाव में कांग्रेस की बुरी हार हुई है, लेकिन गुजरात में कांग्रेस पार्टी लगातार हमलावर है और राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी से शिक्षा व्यवस्था को लेकर चौथा सवाल पूछते हुए उन पर निशाना साधा है। इससे पहले 50 लाख घर का वादा, सैंतीस हजार का कर्ज प्रत्येक गुजराती पर और इसके साथ ही चौंतीस रुपए प्रति यूनिट बिजली की बात, ये तीन सवाल उठाए थे। और अब राहुल गांधी ये पूछ रहे हैं कि शिक्षा के मामले में गुजरात 26वें नंबर पर क्यों है? आखिर प्रधानमंत्री मोदी ने गुजरात के लिए क्या किया शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए? ट्वीट देखिए, 22 सालों का हिसाब गुजरात मांगे। राहुल गांधी इसी तरह से अपने ट्वीट की शुरुआत करते हैं और उसके बाद कहते हैं कि अब मेरा सवाल प्रधानमंत्री जी आपसे ये है। और इस बार अपने सवाल में उन्होंने गुजरात की शिक्षा व्यवस्था को उठाते हुए कहा है कि शिक्षा के मामले में गुजरात 26वें नंबर पर क्यों है जब बीजेपी 22 साल के विकास का दावा करती है। राहुल गांधी ट्वीट करके कह रहे हैं, 22 सालों का हिसाब गुजरात मांगे जवाब, प्रधानमंत्री जी चौथा सवाल। सरकारी स्कूल कॉलेज की कीमत पर किया शिक्षा का व्यापार, महँगी फीस से पड़ी हर छात्र पर मार। तो शिक्षा व्यवस्था के बहाने प्रधानमंत्री मोदी को आड़े हाथों लेते हुए आगे कह रहे हैं, न्यू इंडिया का सपना कैसे होगा साकार? सरकारी शिक्षा पर खर्च में गुजरात देश में 26वें स्थान पर क्यों? युवाओं ने क्या गलती की है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से गुजरात की शिक्षा व्यवस्था को लेकर राहुल गांधी के ये तीखे तीर, वो लगातार सवाल उठा रहे हैं और आज चौथे दिन शिक्षा व्यवस्था पर सवाल दागा है उन्होंने, प्रधानमंत्री मोदी से पूछा है। हालाँकि आपको हम बता दें, पीएम की तरफ से उन्होंने जितने भी सवाल पूछे उन्हें लेकर कोई सीधा-सीधा जवाब सामने नहीं आया है। प्रधानमंत्री ने एक रैली में जरूर हमला बोलते हुए कहा था कि जिन लोगों ने 60 साल तक शासन किया, उस शासन के दौरान कुप्रबंधन किया, वो हमसे विकास को लेकर सवाल पूछ रहे हैं। लेकिन राहुल गांधी अपने हमलावर तेवर अपनाए हुए।
ये है ABP News आपको रखे आगे।